मुश्कार आप देख रहे हैं हांसी के आवाज आज हम खड़े हैं वन अव दा लीडिंग इंस्टिशिएंग एस्टी मॉडन पब्लिक स्कूल के अंदर जहां फर्स टाइम एक एडवेंचिरियस एक्टिविटीज हो रही हैं और आप देख रहे हैं चारों तरफ होट एर बैलून भी यहां चलेगा जो फर्स टाइम हासी के अंदर मुझे नहीं लगता कि डिस्टिक में भी कभी चला होगा किसी स्कूल के अंदर और एडवेंचिरियस प्रोग्रेम यहां हो रहे हैं मेरे साथ खड़े हैं वर्दी पिंसिपल सुरिंद्र अरोडा जी तो सर आपका स्कूल वनोदा लिडिंग इंस्टिशूशन है तो थैंक यू राजीब बंसर जी आप आज बच्चों के लिए हमने यह एक्टिविटी करवाई है जो एडवेंचिर एक्टिविटी आपको मालूम होगा कि दो साल से बच्चे करोना काल में बहुत अपने घर में इस लेए इसे पॉब्राइबया है तो उनको एक इंजॉयमेंट देने के लिए कि बच्चों में इक्टिविटेंस आ सके और पच्छे अपने लिए कुछ कर सके और मदब स्कूल के लिए और निवा एक्टिविटी एक्टिविटी अरेंज़ की हुई है सायद ये हांसी में बच्चे आपने लोग कितना एंज्याय कर रहे हैं जो आर्मी में जो एक एक हमारे अथेनिक को सिखाई जाती है वोई एक्टिविडी बच्चे यहां करने जा रहे हैं रोग क्लाइमिंग है सब कुछ कर रहे हैं पर पर रहे हैं आईए दिखाते हैं एक्टिविटीज मेरे साथ हैं कुनाल जो अगरवाल साब नुकुल जी जो यहां के मेंबर हैं सजन अगरवाल जी के बड़े लड़के हैं तो सर यह आपके जहन में कैसे आया कि फर्स्ट टाइम आपके स्कूल के अंदर इतनी अडवेंचरेस एक्टिव के लिए प्रिंसिपल साब ने रिकमेंड किया था और उन्होंने वीडियो दिखाई थी इनकी उसके बाद हमें लगा कि हासी में यह फर्स्ट टाइम ऐसा एडवरेंचर स्पोर्ट सगर हो तो बच्चों के लिए इस वेरी न्यू तो फिर हमने यह डिसाइड किया कि स्पोर सेफल में हम करवाएं और बच्चों का बहुत अच्छा इसमें एंजॉय कर रही है तो इडिस वेडी गुड़ाइवा जटों पहांते हैं सर्वाब करिए यह क्या है सर यह जो भीन है इसको है। आए बटो के लिए अफंदे चल रह behaviour ऑपने सूब्स चाहिए में यह संदेवाचों के फंदे होता है अल्वीक वो श्टेटी कर थोड़ा अब शेंज कर थोड़ा हुर साइज एंगे ओर उनलाइं ट्रश लेकर बैठे पेठे पेलिंग शी ओजाती है अब इससे अंदर का ओंफिटें सारा को खुल के मतां अंदर का जो एंजा में बाहरा रहा है इंका यह स्टाइब कमिंग और यह स्टाइब के लिए जब कभी का लग जाती है तो बच्छों को चाइल्ड हूर्ड यहानि कि स्कूल स्टेज पर ही ऐसा रेस्की उपरेशन दिख जाता है अपने आप में एक अग्जाम क्लाइमिंग में है यह आपने जब यह कभी देखा होगा कि हील्स पे कैसे बच्चे चड़ते हैं उपर इन बच्चों को सिखाया जाता है कि कैसे इल्स पे आपको चड़ना है तो यह हमने एक स्कूल में क्रिट किया है एक्टिविट बच्चे उपर जाते हैं यह 30 फिट तक जाएंगे और यह बच्चों में रॉक क्लाइमिंग की स्कॉट्स के अंदर जो केंप लगते हैं तारा देवी वग्यारा का तो उसी की एक मिसाल है अग्जामपन है यह बच्चा थोड़ा रिलेक्टेंट कर रहा था यह बच्चा ब अपने आप में यह यूनीक है अग्जामपल इलिस्टेट कर रहे हैं यह बच्चा कैसे कुरोष कर रहा है आपके जो ऑनरेबल पिंसिपल्ज है मनेजमेंट है उन्होंने यह इवेंट कर वाएं कैसा लग रहा है आपको बहुत अच्छा लग रहा है फिर्स ताइम इस एक् सब्सक्राइब कर रहा है आपको बहुत अच्छा लग रहा है आपको अच्छा लग रहा है इस से हमारे स्कूल पे भी परभाब पड़ेगा की अच्छा लगेगा और स्कूल के में जो स्टूदेंट्स की स्ट्रेंट हो गी वो भी बड़ेगी आपको अच्छा माहुल है और बच्चे बहुत इंजाईगा Sir, thank you. So I express my gratitude. You have organized such a adventurous events in your school. आर होट एर बैलून इस ना जरी दिस्टिक ने मुटून आखेते होगा एंग में इस षहर के लिए अजिस्टिक के लिए झाल झाल